Hello everyone, I am Anshu Agarwal. I hope आप सभी की CAT की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही है और आज हम लोग कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करेंगे जो आपके काफ़ी काम आएगा CAT 2021 में। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा, ये सब ऑफिशियल नोटिफिकेशंस हैं। ठीक है, तो ऑफिशियल जितने भी डेटा हैं ये सब ऑफिशियल हैं CAT 2020 से रिलेटेड। और हम बात करेंगे कि CAT का नोटिफिकेशन कब आ सकता है CAT 2021 का। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा, आपको आज के वीडियो में काफ़ी सारी चीज़ें पता चलेंगी, हो सकता है आपको पहले ना पता हो। ठीक है, तो शुरू करते हैं। CAT 2020 के बारे में कुछ चीज़ें समझ लीजिए। जैसे ओवरऑल 100%, आपके मन में बहुत सारे सवाल रहते हैं ना, ये सब उनके जवाब हैं। ठीक है, कि 100 परसेंटाइल कितने लोगों के आए थे, तो 9 कैंडिडेट्स ऐसे थे जिनके CAT 2020 में 100 परसेंटाइल आए थे। ठीक है, सभी मेल थे। ठीक, अब यहाँ पे आप अपना जीडी या डिबेट चालू मत कर देना कमेंट सेक्शन में। ठीक, 7 out of 9 candidates receiving the highest over percentile are from engineering technology background. इसमें से 7 इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी वाले बैकग्राउंड के थे। ये देखो, जैसे मैंने हमेशा कहा है कि आपकी जो मेन कंपटीशन रहती, कई बच्चे मेरी बात मानते नहीं हैं, आज उनके साथ मैं फैक्ट की बात कर रहा हूँ, ऑफिशियल डेटा के साथ बात कर रहा हूँ, तो हो सकता है अब उनको समझ में आए कि मैक्सिमम इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के जो बच्चे होते हैं उनके 95 से ज़्यादा परसेंटाइल काफ़ी बच्चों के आते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो आपको भी अगर मेहनत करनी है तो उस लेवल पे करनी पड़ेगी, क्योंकि देखो सिंपल सा एक फंडा है, जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड वाले होते हैं उन्होंने इलेवन ट्वेल्थ में पूरी मैथ्स पढ़ी होती है, है ना, आईआईटी और इन सब की तैयारी करते हैं, जी मेंस इन सब की, तो ऑलरेडी उनकी मैथ्स थोड़ी अच्छी हो जाती है। तो अगर मैथ्स अच्छी होती है तो देखो उसका इफेक्ट आपका एल आर डी आई में भी आता है। तो उनके दो सेक्शन थोड़े से नॉन मैथ्स वालों से अच्छे होते हैं, और इंग्लिश तो देखो कर ही लेते हैं, अगर डेली न्यूज़पेपर पढ़ रहे होंगे तो प्रिपरेशन हो ही जाती है। तो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जो मेहनत उन्होंने इलेवन ट्वेल्थ के समय की थी वो उस लेवल की मेहनत आपको अभी करनी पड़ेगी अगर आप नॉन मैथ्स के हो। और ऐसा कोई बड़ी बात नहीं, CAT में लिमिटेड टॉपिक्स होते हैं, आप कर सकते हो अच्छी मेहनत, है ना। तो आप भी इवन अगर नॉन मैथ्स के भी हो तो आप जाके अच्छे परसेंटाइल ला सकते हो CAT में, लेकिन हाँ मेहनत आपको अच्छे से करनी पड़ेगी क्योंकि आपका मेन कंपटीशन इंजीनियरिंग वालों से रहेगा। ये मैं बार-बार बोलता हूँ, देखो ये फैक्ट में आपको समझ में भी आ गया होगा। ठीक है, वन कैंडिडेट मैथमेटिक्स बैकग्राउंड, देखो एक कैंडिडेट मैथ्स बैकग्राउंड उसका भी था, तो 9 में से 8 तो यही हो गए। And one is from management background, एक थे मैनेजमेंट बैकग्राउंड से। ठीक है, third point, of the 9 candidates 5 candidates are from I I Ts. देखो अब इन 9 में से भी 5 कौन हो गए, आई आई टी एन हो गए।
ठीक है। And the remaining four, remaining four में एक IPM प्रोग्राम का आई एम इंदौर, इसकी भी हम प्रिपरेशन कराते हैं। अच्छा याद आया, इस बार अभी जो रिजल्ट आया है 2021 IPMAT जो हुआ है, इसमें हमारे यहाँ से भी 9 सिलेक्शंस हुए हैं IPMAT इंदौर में, ठीक है। IPM का जो रिटर्न एग्जाम का नाम होता है वो IPMAT होता है, उसमें 9 सिलेक्शंस हुए हैं अभी, ठीक है। फिर BITS Pilani, Thapar institute and YMCA institute of engineering respectively, है ना। ये पूरा डेटा इन्होंने दिया है कि इन पूरे एक प्रकार से 9 कैंडिडेट्स की आपके सामने कुंडली रख दी, ठीक है। Fourth point, the candidate scoring over 100 percentile 3, अब इनके सिटी के हिसाब से देख लो, स्टेट के हिसाब से देख लो, 3 थे राजस्थान से, रिमेनिंग जो 6 थे दिल्ली, हरियाणा, महाराष्ट्र, पंजाब, तेलंगाना, यूपी, ठीक है। एमपी वालों कुछ करो, है ना, हम एमपी से हैं तो हम चाहेंगे कि एमपी से भी लोगों के आएँ और बाकी हर स्टेट से आएँ, ठीक है। इस बार ज़्यादा आए, राजस्थान वालों ने बहुत अच्छा किया है, अपने लिए क्लैपिंग कर लेना राजस्थान से जितने भी लोग ये वीडियोस देख रहे हो, ठीक है। Fifth point, 19 candidates has scored overall 99.99 percentile. 99.99 percentile कितने के आए हैं? 19 कैंडिडेट्स के आए थे 2020 में, ठीक है, जिसमें से 18 मेल थे और एक फीमेल थी, ठीक है। तो out of 19 aspirants of 99.99 percentile 18 male थे और एक फीमेल थी, और इतने जो कैंडिडेट थे ये जो 19, इसमें देखो 16 अब इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के आ गए, है ना, 2 इकोनॉमिक्स से थे और 1 इज फ्रॉम मैनेजमेंट। तो देखो यहाँ पे भी आपको मेजोरिटी किसकी दिख गई, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड की। मैं कहा ना अगर आपका टारगेट है मोर देन 95 percentile in CAT तो आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, आपकी सीधे-सीधे कंपटीशन रहेगी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड वालों से। देखो ये डेटा में आपको सबको समझ में आ ही गया होगा, ठीक है, इसलिए मैं बार-बार बोल रहा हूँ हमारा वीडियो कोर्स आपकी बहुत हेल्प करेगा और अच्छे खासे परसेंटाइल आते हैं हमारे यहाँ से बच्चों के। अब खुद देख लो, अभी IPMAT का भी रिजल्ट आया 2-3 दिन पहले, 9 स्टूडेंट्स का हुआ IPMAT इंदौर में, ठीक है। आगे sixth point, CAT 2020 conducted in the 3 shift, ये हमें पता ही है। टोटल ये 1,90,144 स्टूडेंट्स ने दिया था, 1,90,144, याद रखना, है ना, अप्रॉक्सीमेटली 2 लाख लोग देते हैं, ठीक है, मोटा मोटा, वैसे 190 140 इतने इस बार भी देंगे। फिर फॉर द एग्जामिनेशन अपीयर्ड हुए थे, फॉर्म तो 2 लाख से ज़्यादा नहीं भरा होगा। Which was conducted 430 test centers पे हुआ था 159 सिटीज में, ठीक है। Seven point, the gender distribution of the candidates who appeared for the CAT 2020, है ना, फीमेल कैंडिडेट्स जो है थी 66,755 थी, फीमेल कैंडिडेट्स कितनी थी 66,755, मेल कैंडिडेट कुछ बहुत ज़्यादा थे 1,23,388, ठीक है।
ऑलमोस्ट डबल ही थे, ठीक है। तो फीमेल कितनी थी? 66,755। मेल कैंडिडेट कितने थे? 1,23,388 और ट्रांसजेंडर कितने थे? 1, ठीक है। तो ओवरऑल ये जेंडर डिस्ट्रीब्यूशन भी इन्होंने यहाँ पे बता दिया, ठीक है। तो आपको उम्मीद है कि पूरे डाटा समझ में आ गए होंगे कि कैसा कहाँ पे क्या-क्या हुआ था और मेन इंजीनियरिंग वालों से आपकी कैसे कंपटीशन है। तो ध्यान रखना, बहुत अच्छे से पढ़ना इस बार और कोशिश करो कि आप सभी का सिलेक्शन हो। इंजीनियरिंग वाले अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो तो ज़्यादा खुश मत होना, क्योंकि इंजीनियर्स भी लाखों हैं इंडिया में, है ना। तो उन लाखों में ये जो 99.99 ला रहे हैं ना, सिर्फ कितने 18 प्लस वन नाइनटीन कितने थे मेल, 16 ही थे, है ना। तो ध्यान रखना, लाखों में आप भी हो, 16 में आना है तो फिर आपको भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक। चीज़ समझ में आ गई। अब हम बात करते हैं नोटिफिकेशन कब आएगा CAT का। तो मेरा जो अंदाज़ा है, मेरे ख्याल से ये आपका आ जाना चाहिए 31 जुलाई या 1 अगस्त को। 1 अगस्त को 99.99% चांस है कि फर्स्ट ऑफ अगस्त को इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा CAT 2021 का। वो हल्का सा डिले हो सकता है इसलिए हो रहा हो, क्योंकि कोविड का भी वो देख रहे होंगे कि नवंबर के समय जब वो एग्ज़ाम करवाएंगे कि उस समय कोविड का कैसा सीन रहता है, है ना। तो उसके हिसाब से पूरी कैलकुलेशन बिठा के ये लोग अपना नोटिफिकेशन लाएंगे। और लास्ट ईयर भी देखो जो CAT की डेट आई थी, वो डेट को ही एग्ज़ाम हुआ था, वो चेंज नहीं हुआ था। तो इस बार भी उनकी पूरी कैलकुलेशन के हिसाब से जो डेट वो बताएंगे, है ना। 99.99% चांस है कि नवंबर लास्ट वीक जो भी संडे होगा उसको एग्ज़ाम होगा, ठीक है। फिर भी फर्स्ट ऑफ अगस्त तक वेट कर लेते हैं नोटिफिकेशन का। उम्मीद है कि फर्स्ट ऑफ अगस्त तक आ ही जाएगा। और हाँ, अगर आपको हमारा वीडियो कोर्स परचेस करना हो, ठीक है, तो आप हमारी वेबसाइट पे जाके परचेस कर सकते हैं, W W W dot cat I P mat dot com, है ना। कितनी आसान साइट है, ठीक है। तो जबरन ब्रांड के पीछे मत भागिए, हमारे चैनल से जुड़े रहिए और हमारे कोर्स लीजिए, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे, ठीक है। Thanks for watching this video.